Hello Friends, Welcome to History Simplified for IAS Today we will discuss about origin of Rajput states So early medieval period में जो Rajput states इमर्ज होके सामने आई उनके बारे में थोड़ा discussion करेंगे कि Rajputs का origin कैसे हुआ उसके बारे में अलग-अलग theories हैं उनके बारे में discussion करेंगे Then Rajputs Society के बारे में थोड़ा देखेंगे और briefly कुछ major Rajputs states थी उनके बारे में discussion करेंगे Rajputs का अगर origin देखा जाए तो bardic traditions हैं जो कहते हैं कि 36 Rajputs clans थे जो इमर्ज होके आई थे सामने और उसमें से जो maximum clans हैं वो अपने आपको या तो सूरे वंशी या फिर चंद्रवंशी मानती है कि उनका जो lineage है वो claim करते कि या solar lineage है या lunar lineage है तो इसमें से कुछ जो है जैसे कि प्रतिहार चोहान देन चालुक्यास और परमार्स ये अपने आपको अगनी कुल lineage का मानते हैं चालुक्यास की जब हम बात कर रहे हैं तो ये चालुक्यास और बदामी या चालुक्यास और कल्यानी से confuse ना हो ये है चालुक्यास और गुजरात चालुक्यास और लता भी डिफरेंट है तो चालुक्यास और गुजरात को सुलंकीस भी बोला जाता है देन चोहांस को चाहमंस और परमार्स को पवार्स ये चार dynasties हैं काफी important इन्हों ने role play किया early राजपूत states के emergence में जो चंद बरदाई हैं पृत्वी राज रासो के author है ये कहते हैं कि ये जो चारो clans हैं इनका origin हुआ था एक fire pit से जो fire pit sage वशिष्ठा ने लगाई थी तो sage वशिष्ठा ने इस fire pit से इन चारो dynasties को emerge करवाया था और ये चारो dynasties ने काफी important role play किया in the starting period of Rajputs तो पहले गुर्चर प्रतिहार जो थी उनकी major kingdom थी उन्होंने काफी बड़ा empire establish किया लेकिन जैसे जैसे गुर्चर प्रतिहार kingdom disintegrate होती इनकी जगह पे चोहांस जो की शाकंबरी से रूल कर रहे थे देन गुजरात के चालुक्यास और मालवा के परमार्स सदन राजस्थान में प्रतिहार की प्राश थी इन्हों ने रूल किया काफी period तक इनके बारे में हम जुरूर थोड़ा थोड़ा discussion करेंगे चोहांस चालुक्यास और परमार्स के बारे में आगे चलके इनके अलावा कुछ और राजपूत स्टेट्स थी जो अपने आपको solar या lunar lineage की मानती थी उनमें से हो गए चंदेलास और बुंदेलखंड गहदवालास और कन्नौच ये भी फ्यूडलीजम जो इंडियन सोसाइटी में बढ़ रहा था उसकी वज़े से कुछ ऐसी सिच्वेशन बनी कि कुछ अरिस्टोक्रेटिक जो पैमिलीज थी वो उभर के सामने आई और इन्हों ने चोटे चोटे किंडम्स के ऊपर रूल करना शुरू कर दिया यहीं से यह कुछ मिलिटरी क्लान्स इमर्ज हुए जैसे कि प्रतिहार हो गए चहमान हो गए गुहिल्स हो गए और इन्हों नहीं प्रतिहार इंडिपेंडेंटली इन्होंने अपनी काफी बड़ी किंडम एस्टाबलिश की थी लेकिन गुर्जर प्रतिहार के डिसिंटीग्रेशन के बाद में काफी राजपूत स्टेट्स जो हैं इंडिपेंडेंट होके सामने आई डें डीसी सरकार भी कुछ सिमिलर पॉइंट ओफ यू देते हैं इनका भी कहना है कि जो राजपूत क्लैंस हैं वो लैंड इस्टोक्रेट्स थे जो की रूलिंग क्लास की तरह बाद में देन जो हमारा जो में थीसीस हम लोग इसमें डिसकेश करने वाले हैं वो है बीडी चटोपाध्याई की इन्हों ने जो राजपूत क्लास की जो इमर्जेंस है उसको एक प्रोसेस के रूफ में देखा है और इनका कहना है कि अलग-अलग जगह पे और अलग-अलग पिरेड जो राजपूत का इमर्जेंस हुआ है वो एक जैसा नहीं था जो इनका कहना यह कि राजपूत एक सेक्शन था पूरा जिसमें बहुत सारे अलग-अलग तरह के चीफ थे जो धीरे-धीरे इमर्जों के रूलिंग क्लास में तबदीर हो गए लेकिन इन्होंने ये भी बोला है कि राजपूत को किसी एक सिंगल कास्ट के रूप में रेप्रेजेंट नहीं किया जा सकता और ये एक क्लास बन गई थी जो जिन्होंने अपने आपको जो है मिलिटरी पावर की तरह जो सामने ऊभर के आए और धीरे-धीरे वह रूलिंग क्लास बन गए उसको राजपूत बोल रहे हैं और ये कह रहे है कि उसमें एक सिंगल कास्ट का रूल नहीं है तो उसको सिंगल कास्ट की तरह ना देखा जाए इसलिए एंसिस्ट्री में अलग तरीके से ही वह इमर्ज होगे सामने आए है और अलग-अलग कास्स से सामने आए और इनका कहना है कि जो अलग-अलग लिटररी टेक्स्ट को देख दिया जाए तो जो 36 क्लाइंस का मेंशन आता है वो इन टेक्स्ट में भी सेम नहीं है इसमें भी डिफ्रेंस आते है तो अगर कुछ major जो clients थे उनको छोड़ दिया जाए, जैसे कि प्रतिहार हो गए, चोहांस हो गए, गुहिल्स हो गए, अगर इनको छोड़ दिया जाए, तो बाकी जो थे, वो जो है, उसमें कुछ हमें differences मिल जाते हैं, अलग-अलग text में, ये एक process के बारे में बात जो ये कर रहे थे, उसका इन्होंने बोला कि ये जो developments रही, इनकी वज़े से ही जो राजपूस का emergence हुआ, वो देख लेते क्या के developments थी, तो पहनी ये पोलते हैं कि agrarian and territorial settlements, so colonization की बात करते हैं ये, कि जो नए areas में settlements बड़ी, उसकी वज़े से agrarian economy को भी बढ़ावा मिला, तो नए जगे settlements आई, वहाँ पे जंगलों को साफ किया गया, agriculture को बढ़ावा दिया गया, ये एक process का part इसको मानते हैं, और इसके लिए ये reference देते हैं, literary sources का, literary sources में ये कहते ह नाम यहाँ पे आते हैं, तो नए places के नाम आते हैं, तो that means कि जो settlements है, वो बड़ी है, colonization हुआ है, इसमें example देते हैं शाकंबरी का, जो कि चोहांस की capital थी, ये शाकंबरी पहले forest land था, so forest land को साफ करके यहाँ पे settlement की गई, and then it became the capital town of चावमांस, then राजपुछ पावर का ये ये भी बोलते हैं कि इन्होंने जो tribal settlements थी, उनके उपर भी अपना वर्चस बना लिया था, जैसे कि जो पहले भील्स, पुलिंदास और सावरास, इनके अंडर में tribal communities जो थी, इनके खुद के chiefs होते थे, वो धीरे धीरे जो है राजपुछ पावर के अंडर में आगे, और य उसमें से काफी सारी और राजपुट स्टेट छोटी-छोटी उभरने लगी, वही यह बात करता है कि जो पहले फ्यूडेटरी रूलर्स थे, जैसे कि राश्ट्रकूट्स के अंडर में कुछ फ्यूडेटरी रूलर्स थे, या गुर्चर प्रतिहार्स के अंडर में थे, व उसका मेजर रीजन था कि जो राजपुट स्टेट थी वह बीक होने लग गई और यह जो राजपुट स्टेट सी वह दीरे-दीरे मिलिटरली स्ट्रॉंग होनी शुरूग हो गई, यह रीजन देते हैं इसका यह कि इंडिपेंडेंस स्टेटस क्यों इनको मिल गया, शत्री मिल गया कि इनोंने, इटो सारी एसींट करना, शुरू कर दिया, जैसे कि हुनास का लेते हैं के इसी वह ब ँचेटन संट देदिया गया, इसी इंडिया को खुरू के शत्रीय का स्टेटस देदिया गया, इनको इनको Indian society डंदर assimilate करके इंट्र-clan relations की बात करते और इसको एक major रजपताइज़ेशन का राजपताइजेशन process में इंट्र-clan relation का क्या रूल है कि जो marriage network यह clients के बीच में क्लैंस ने एक दूसरे के साथ marriage network किया जिससे इनको social legitimacy मिल गई और इससे राजपूत जो थे राजपूताइजेशन की process जो है वो accelerate हो गई साथ के साथ ये राजपूत states के बीच में diplomatic relation भी आपस में बने रहे लेकिन इसमें ये भी देखा गया कि लगातार इनके बीच में जो frequent conflicts थे राजपूत के अंडर में वो भी देखने को मिलते हैं वो आगे हम लोग और इसके बारे में discussion करेंगे then राजपूत क्लैंस की एक और major जो राजपूताइजेशन की process है उसका एक important और पार्ट बनता है then हम आते हैं राजपूत society के बारे में थोड़ा discuss करते हैं तो राजपूत society was clan based so clan based ही हर clan के members अपने आपको एक common ancestor के descendant मानते थे अब ये common ancestor उनका real भी हो सकता है या imaginary भी हो सकता है राजपूत states को एक राणा या रावत rule करता था और उसकी help करते थे chiefs अब ये chiefs आगे जो land है वो sub chiefs को allot कर देते थे villages के अंदर and then these sub chiefs further they allot this land to individual राजपूत warriors वो अपनी families और horses को maintain करते थे अब राजपूत organization जो थी society की उसका एक major advantage यहां पर बोला जाता है that was the sense of brotherhood and egalitarianism जो सब एक दूसरे को equal मानते थे और brotherhood की भी बात यहां चलती है लेकिन इसमें problem ही होती है कि groupism भी बन गया था कि कुछ जो राजपूत राजपूत clan थे उन्हों वो एक साथ आके उनके भीच में तो brotherhood की feeling आ गए लेकिन वो दूसरे group से अपने आपको superior मानने लग गए यह एक reason रहा इनका आपस में conflict करने का then conflict के reason भी क्या हो गए land हो गया then cattle हो गई then दूसरा देखते है कि जो यह ruling class थी जो राजपूत ruling class थी वो उनका आपस में तो brotherhood है और दूसरे groups of राजपूत के साथ भी उनके conflict रहे और साथ के साथ जो यह brotherhood की जो feeling थी यह non राजपूत के साथ यह extend नहीं करना चाहते थे हाला कि जो majority of the population थी that was non राजपूत क्योंकि राजपूत वस रूलिंग क्लास तो obviously it was in minority if we see it in terms of population राजपूत स्टेट्स आपस में जो हमने बात की एक दूसरे साथ conflict में चलते रहे और इनका major reason रहा territorial expansion एक reason रहा then second was cattle so यह problem इन में हमेशा चलती रही और इसकी वाले से common people थे उनको यह battles की वाले से सफर करना पड़ा battles को लडाईयों को राजपूत्स ने खेल की तरह इन्होंने as a sports इन्होंने इसको यूज किया देन कुछ दूसरी चीज़े देख लेते हैं इसमें राजपूत रूलर्स नहीं हिंदुईजम और जैनिसम को पैटरनाइज किया जैनिसम देखे उस समय भी decline में जा रही थी लेकिन फिर भी जैनिसम को राजपूत रूलर्स के द्वारा पैटरनाइज किया गया यह पता च दिये एंड देन ब्राहमन्स ने राजपूत को एस चत्रियस रेकेगनाइज किया और इनके रूल को लेजिटिमाइज किया नौर्थ इंडिया के जो temple construction था that was in नागर style और यह जो नागर style of architecture है वो राजपूत रूलर्स के अंडर में अपने pinnacle पे पहुंचा इस समय काफी temples भी construct किये गए जिसमें से जैसे कि sun temple हो गया मोडे रखा देन दिलवाड़ा temples हो गए माउंट आउगू में यह सब राजप आपल्स को भी देखेंगे उसमें देन राजपूत स्टेट्स ने scholars को भी patronize किया और आर्ट को भी patronize किया संस्कृत अपब्रंश और प्राकृत जैसी languages के काफी ज्यादा works इस समय जो थे किये गए और इनी languages में से बाद में और जाता जो modern languages हैं वो आने वाले पीरियंड में develop हुई जैन स्कॉलर हेम चंद्र ने संस्कृत और अपब्रंश दोनों languages में लिखे थे वर्ग वस्तुपाल एक प्राइम मिनिस्टर थे अंडर वगेला किंग विसाल देव और वस्तुपाल ने भी आर्ट और आर्किटेक्ट्चर को patronize किया वस्तुपाल का ए से 12th century में यह independently prominence में रहे थे जोहांस ने शाकंबरी जो आमने पहले देखा इनकी capital थी शाकंबरी से ही रूल कर रहे थे पहले प्रतिहार्श की feudatories थे सिमाराज ने फर्स टाइम महाराजा अधिराज का जो है टाइटल लिया था और शायद यहीं से इन्होंने इंडिपेंडेंटरी रूल करना शुरू किया अजय राज टू इन्होंने अपनी capital को मूव किया अजय मेरू को found किया विच इस नाओ अजमेर अजय मेरू को found किया and he made अजय मेरू his capital विग्रह राजपूर यह सबसे important ruler थे चोहान डाइनस्टी के और इन्होंने राजस्थान, हर्याना और डेली के एरियास तक अपने rule को expand किया and he ruled over these places, Tomar ruler थे डेली में उस समय उनको defeat किया, Tomar को हराने के बाद उन्होंने Tomars को अपना vessel बना लिया and Tomar ने continue किया डेली में rule करना, then अजयर राज के अंडर में ही एक संस्कृत center of learning अजमेर में बनवाया गया और यही वो center है जिसको बाद में पुतुबिदी नेवग के समय अडाई दिन का जोपडा मौस्क इसी center के उपर बनाई गई थी, then हरा के लिए नाटक संस्कृत ड्रामा है, that was also written by विग्रह राज 4, तो ज्यादा deep में हम यह states के बारे में discuss नहीं करेंगे, जो important facts वगरा है, व जेजा का भुक्ती बुंदेल खंड एरिया में जो चंदेला सुरूल कर रहे थे, then घहदावाला जो अफ कन्नौज, इनके against इन्होंने expansionist policy रखी, जिसकी वज़े से लगातार यह conflict में रहे, यह सारे बाकी राजपूर स्टेट्स थे, तो राजपूर स्टेट्स के साथ लग वज़े वज़े तो इनको चंदेल भुए दो बुदेल खंड एरिया में है, that was capital of चंदेलास, राजा जैचंद्र जो की कन्नौज या बनारस से उस समय रूल कर रहे थे, उसके against में भी प्रिथविराज 3 ने इनके अभीज में लगातार conflict चलते रहे, यही कारण था, क्योंक मुईजुदिन मुहम्मद तो जब मुहम्मद गौरी ने जो ही इन्वेजन किया था उस समय प्रिथवी राज्थ्री ने हाला कि काफी बड़ी आर्मी तो इकटी कर ली थी तो फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन बाद भी पंजाब में से इन्होंने गुरित्स को निकालने की कोशिश नहीं की मुहम्मद कोरी की फोर्स वहां पे और पंजाब को उसने अपना बेस बनाया था देन सेकेंड बैटल ऑफ पानी तराइन हुआ 1192 में जिसमें चोहान रूल एक तरह से काफी जो है कमजोर हो गया था और उसके बाद ये कुछ समय और चलता रहा लेकिन वर्चुली जो है चोहान रूल यहीं पर एंड हो गया देन गहदवाला से बारे में देखते हैं गहदवाला स्कानाज या बनारस के एरियास से रूल कर रहे थे इसमें वैसे ही एक स्टेट इन्होंने काव आउट की थी और गहदवाला वहां पर रूल कर रहे थे सबसे पावर्फुल रूलर देख लें तो गोविंद चंदर था अज़ प्रिंस इसने गजणवीट की अगेंस्ट और पालाश की अगेंस्ट मिलिटरी सक्सेश फाई थी दे कालाचूरीश की भी कुछ जो टेरिटरीश थी वह अपने अंडर में ले ली आज़ रूलर दे गजणवीट को भी इन्होंने फुडा जो है उसके अगेंस्ट भी टेरिटरी को इन्होंने बचा के रखा, प्रोटेक्ट करके रखा, जैचंद्र was the last powerful king of the dynasty, और battle of चंदावर में जैचंद्र को मार दिया गया था, by गुरुवित forces led by कुतु बुदीन एबक, इस तरह से गहदवाला जो भी जो है, एक तरह से पतन हो गया इसके बाद, then हम देख चालुक के डाइनिस्टी, जिसको सुलंकी डाइनिस्टी भी बोला जाता है, और गुजरात, चालुक के रूल, रूलर ने रूल किया from अनहिलवडा पातन, जिसको आज पातन बोलते हैं, और ये गुजरात और राजस्थान के पार्स दोपर रूल कर रहे थे, so शुरू होने से पहले ही, अपनी कैपिटल से भाग गया था, और मह्मूद गस्णी ने सोमनाद टेंपल को लूटा, लेकिन बाद में धीमवण ने वापिस से जो है चलुक के डाइनिस्टी की पावर को रिवायब किया, एक इंपोर्टन टूलर रहा इनका जैसिमा महम्मद गोरी को बैटल ओफ कसर, कसराडा में हराया था इन 1178, मारू गुजर आर्किटेक्चर काफी पॉपिलर रहा चलुक के डाइनिस्टी में, और संट टेंपल ओफ मोधिरा काफी इंपोर्टन टेंपल था जो इन्होंने कंस्ट्रक्ट कराया था, माउंट आबू के में इन ही स्टॉक किये गए थे देन तरंका जैन टेंपल महसाना में, रूद्र महाले टेंपल पाटन में, यह सारे चलुक के डाइनिस्टी के बारे में देखते हैं, राष्टपूट वसल था, सिया का नाम का, उसने परमार डाइनिस्टी को फाउंड किया था, भोज सबसे celebrated ruler माना जाता है परमार डैनेस्टी का और rule अगर देख ले तो चितोड से लेके कौनकन तक और सावरमती रिवर से लेके विदिशा तक तो ये काफी बड़ी territory के उपर भोज ने rule किया था और art, literature और sciences के pattern थे राजा भोज भोजपुर नाम का city found किया था जहां पर एक series of dams इन्होंने construct करवाया था जिससे कुछ reverse को reverse के flow of water को इन्होंने arrest किया था एक incomplete temple है भोजेश्वल temple नाम का इसको भी construct करवाया था then center of Sanskrit studies धार में बनाया गया जिसको भोजशाला नाम दिया गया था सो पर्मार की power भी राजपूर स्टेट्स के बाकी राजपूर स्टेट्स के साथ battles होते रहे इनके जिसकी वरस इनकी power भी कम हो गई और फाइनली अलावदिन खिलजी ने जो है पर्मार डाइनस्टी को अपने empire के अंदर मिला लिया देन चंदेलास के बारे में देखते है 11 से 13 सेंचुरी के बीच में बुंदेल खंड एडिया में इन्होंने रूल किया था उस समय इसको जेज का भुक्ति बोला जाता था महोबा इनकी capital थी यशो वर्मन के समय में चंदेलास प्रॉमिनिंस में आये थे हाला कि गुर्जर प्रतिहार का वासल था यशो वर्मन लेकिन फिर भी practically ये इंडिपेंडेंटली रूल कर रहा था अब चंदेलास का contribution temple architecture में माना जाता है यशो वर्मन के समय पे लक्षमन temple धंगा के समय में विश्वनाथ temple और विद्यधर के समय में केंद्रिय महादेव temple खजुराहू में बनवाए गए थे खजुराहू के temples के अलावा कालिंजर, खजुराहू, महोबा और अजेगड में water bodies, palaces और forts का construction करवाया गया था बाइ चंदेलास तो ये कुछ important जो राजपू स्टेट्स थे उनके बारे में डिसकस किया ये सिर्फ earlier parts की ही हम बात कर रहे हैं देन उसके बाद और strong राजपू स्टेट जो थी strong थी, वो emergence, emerge होके सामने आई थी, so अब भी हम इसको यहीं पर end करते हैं अपने discussion को, so thank you very much and have a very good day.